नमस्ते, मैं Dr.Ramdeo Lamoria, एक homeopathic consultant, फिर से हमारे चैनल Paras Homeopathy Jodhpur में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस चैनल के प्लेटफॉर्म से हमारी पूरी कोशिश रहती है कि आपकी जो भी हेल्थ प्रॉब्लम्स होती है उसका जेन्युइन से जेन्युइन सॉल्यूशन आप तक पहुंचाया जाए। इसी क्रम के अंदर आज हम बहुत ही कॉमन सी सेक्सुअल हेल्थ प्रॉब्लम के बारे में चर्चा करेंगे, जिसका नाम है premature ejaculation, early ejaculation या जिसको शीघ्र पतन भी बोला जाता है। दोस्तों, premature ejaculation क्या होता है, किन कारणों की वजह से डेवलप होता है, क्या-क्या समस्याएं आपको ये दे सकता है, इसके साथ साथ में दोस्तों बिना किसी दवा या बिना किसी मेडिसिन के ऐसी क्या टेक्निक्स के जिसके थ्रू अपन आसानी से premature ejaculation से निजात पा सकते हैं, वो तीन टेक्निक हम आपको इस वीडियो के अंदर बताएंगे। तो दोस्तों, ये वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक देखना नहीं भूलें, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव साबित हो सकता है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और उसके बेल वाले बटन को जरूर दबाएं, जिससे जो हमारे लेटेस्ट वीडियोज़ हैं उनका अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। चलिए दोस्तों, चलते हैं टॉपिक के ऊपर, बात स्टार्ट करते हैं premature ejaculation या शीघ्र पतन। दोस्तों, premature ejaculation का मतलब है जब भी कोई व्यक्ति अपने पार्टनर के साथ सेक्सुअल कॉन्टेक्ट करने की कोशिश करता है या अपना जो पेनिस है वो वेजाइना के अंदर पेनिट्रेट करता है, उसके बाद में पार्टनर के अंदर ऑर्गेज्म या चरम उत्कर्ष से पहले ही अगर उनका वीर्यस्खलन हो जाता है या सीमन का इजेकुलेशन हो जाता है, उसको बोला जाता है premature ejaculation. दोस्तों, इसको अलग तरीके से भी समझ सकते हैं कि आपके सेक्सुअल कॉन्टेक्ट के दौरान आपके पार्टनर के साथ में सेटिस्फेक्शन पूरी तरीके से नहीं हो पाता है अपने पार्टनर को, और जल्द ही एक मिनट से पहले ही अगर आपका सीमन डिस्चार्ज हो जाता है, उसको काउंट किया जाता है premature ejaculation के अंदर। तो दोस्तों, ये बहुत ही कॉमन सी समस्या है जो हर जो प्राय प्राय लोगों के साथ घटित होती है। इसकी वजह से आपकी काफ़ी समस्याएं पैदा होने लग जाती है या आप कई बार साइकोलॉजिकली इस सेक्सुअल डिजीज़ के पेशेंट बन जाते हैं। तो दोस्तों, ये तीन लोगों में से एक व्यक्ति के अंदर जरूर देखने को मिलती है। अब बात करते हैं कि दोस्तों ये किन कारणों की वजह से डेवलप होती है, क्या-क्या मोटे-मोटे कारण होते हैं इसके। अगर आप इन कारणों को समझ पाते हैं तो आसानी से premature ejaculation को भी समझ पाएंगे और आप इनिशियल स्टेज की इस जो शुरुआत होती है इस डिजीज़ की, उससे आप बच पाएंगे। तो दोस्तों, अपन बात करते हैं इसके जो दो मेजर कारण बताए जाते हैं, साइकोलॉजिकल कोज और बायोलॉजिकल कोज। साइकोलॉजिकल का मतलब होता है सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट रहता है साइकोलॉजिकली, यानी आपके दिमाग से रिलेटेड जो चीज़ होती है। तो दोस्तों, सबसे बड़ी दिक्कत इनके अंदर उन लोगों के अंदर होती है जहां पर आपका बहुत ही अर्ली सेक्सुअल कॉन्टेक्ट या उम्र के अंदर बहुत ही जल्दी अगर कॉन्टेक्ट बनाते हैं, उनके अंदर premature ejaculation देखने को मिल सकता है। या फिर कुछ जो केसेज होते हैं दोस्तों जिनके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी होती है, कॉन्फिडेंस बहुत लो होता है, या फिर वो लोग जो जिनके अंदर एक गिल्टी दिमाग के अंदर घुसी हुई रहती है कि मेरे, मैंने हस्त मैथुन किया उस वजह से मेरे बॉडी के अंदर कमजोरी आ गई तो मैं, मेरी दिक्कत हो सकती है, तो उन लोगों के साथ ऐसी घटनाएं ज़्यादा होती है। साथ साथ के अंदर जो स्ट्रेस वाले जो स्ट्रेस लेते हैं, टेंशन ज़्यादा करते हैं, एंग्जाइटी जिनके दिमाग के अंदर रहती है, उनके साथ में भी ये चीज़ें होती है।
दोस्तों, इसके साथ में जिनके इरेक्शन प्रॉब्लम की डिजीज़ रहती है या इरेक्शन डिस्फंक्शन रहता है, उनके साथ में भी प्रीमेच्योर इजेकुलेशन या शीघ्र पतन की समस्याएं देखने को मिलती है। या अगर आपके पार्टनर के साथ आपके रिलेशनशिप पे भी डिपेंड करता है कि किस तरीके के आपके रिलेशन है, तो वहाँ पर भी आपको प्रीमेच्योर इजेकुलेशन देखने को मिल सकता है। दोस्तों, बहुत सारी चीज़ें होती हैं इसके अंदर जिसकी वजह से आपको प्रीमेच्योर इजेकुलेशन जो मेनली मेंटल जो आपका होता है या साइकोलॉजिकल स्पेयर होता है उसको इफेक्ट करता है, तो आपके ये चीज़ हो सकती है। या आपके अंदर टेम्परेरी डिप्रेशन की वजह से भी प्रीमेच्योर इजेकुलेशन हो सकता है। तो दोस्तों, ये मोटे मोटे कारण होते हैं साइकोलॉजिकल। अब सेकेंड कारण की बात करते हैं बायोलॉजिकल कोज, या जो ऐसे क्या कारण हैं जो शरीर के अंदर होते हैं जो साइकोलॉजिकल के अलावा होते हैं। तो दोस्तों, सबसे होता है हार्मोन चेंजेस, या बॉडी के अंदर हार्मोन्स की कमी की वजह से, टेस्टोहास्टो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की कमी की वजह से भी ये चीज़ें देखने को मिलती है। सेकंड जो कारण होते हैं कि दोस्तों, अगर आपके अंदर किसी तरीके की प्रोस्टेट की प्रॉब्लम हो मेल के अंदर, या आपके यूरिथ्रा के अंदर या पेशाब नली के अंदर इन्फेक्शन की वजह से भी ये दिक्कत हो सकती है, या बॉडी के अंदर किसी बीमारी से आप लंबे समय से ग्रसित हैं उसकी वजह से कमजोरी आ जाती है, या आप लंबे समय से अगर किसी डिजीज़ की वजह से अगर आपके सेक्सुअल न्यूरास्थेनिया या सेक्सुअल वीकनेस अगर आ जाती है उसकी वजह से भी आपको ये चीज़ देखने को मिल सकती है। तो ये जो मोटे मोटे कारण होते हैं उनको अगर ध्यान से देखते हैं तो आपको समझ में आ जाता है कि ये प्रीमेच्योर इजेकुलेशन या शीघ्र पतन किन कारणों की वजह से होता है। तो दोस्तों, साइकोलॉजिकल जो कोज होते हैं उनको आप धीरे थोड़ा पेशेंस रखें, उसकी वजह से पेशेंस रखेंगे तो धीरे धीरे ये चीज़ें नॉर्मल की होती चली जाती है। अगर पेशेंस नहीं है तो आपके दिमाग के अंदर वो चक्कर चलने लग जाता है, वो चीज़ें बढ़ती जाती है और साइकोलॉजिकल स्टेज आपकी ऐसी बन जाती है कि आप अगर वास्तव में जिस चीज़ के शिकार नहीं थे वो शिकार हो जाते हैं। और दोस्तों, प्रीमेच्योर इजेकुलेशन की जो समस्या होती है एक या दो या तीन बार चार बार तक हर व्यक्ति के साथ शुरुआत के अंदर ऐसा होता है, तो इसमें घबराने की किसी तरीके की आवश्यकता नहीं रहती है। अब बात करते हैं कि दोस्तों, प्रीमेच्योर इजेकुलेशन जिनके अंदर रियल में होता है उनके साथ साथ में क्या समस्याएं पैदा होती है या क्या कॉम्प्लिकेशन होती है। तो दोस्तों, सबसे बड़ी मेन कॉम्प्लिकेशन इसके साथ में ये होती है कि आपके रिलेशनशिप के ऊपर बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है, यानी आपकी सेक्सुअल जो लाइफ होती है वो सेटिस्फैक्ट्री नहीं होती या संतोषदायक नहीं होती है। आपका पार्टनर आपके ऊपर विश्वास करना बंद कर देता है, उसकी वजह से आपकी रिलेशनशिप के अंदर दरार आने लग जाती है। तो ये बड़ा मेजर फर्क पड़ता है इस चीज़ का, अगर आप प्रीमेच्योर रियल के अंदर प्रीमेच्योर इजेकुलेशन से ग्रसित हैं। सेकंड जो फर्क पड़ता है दोस्तों वो है फर्टिलिटी के ऊपर, यानी कि आपके बच्चा पैदा करने की जो क्षमता होती है उसके ऊपर काफ़ी हद तक इस चीज़ का फर्क पड़ता है। अब दोस्तों बात करते हैं कि ऐसी क्या टेक्निक्स हैं या ऐसी क्या विधि है जिसके द्वारा बिना किसी दवा या बिना मेडिसिन के भी आप इसको प्रीमेच्योर इजेकुलेशन से निजात पा सकते हैं या छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों आप इन विधियों को बड़े ही ध्यान से देखें, ये नेचुरल तरीके होते हैं जो आपको सही तरीके से अगर आजमा पाते हैं तो आप आसानी से इस चीज़ से निजात पा सकते हैं। तो इन तीन टेक्निक बताई गई हैं दोस्तों जिसको आप आसानी से घर पे कर सकते हैं या प्रैक्टिस उसकी कर सकते हैं। पहला है दोस्तों stop start technique. Stop start के अंदर ये होता है कि जब भी आप कांटेक्ट बनाने या फिजिकल या सेक्सुअल कांटेक्ट बनाते हैं अपने पार्टनर के साथ में, उसमें जैसे ही आपको कांटेक्ट बनाने के दौरान ऐसा महसूस होता है कि अब आपका जो इजेकुलेशन होने वाला है या आपका वीर्य डिस्चार्ज होने वाला उस समय उससे कुछ सेकंड पहले आप उस चीज़ को रोकने की कोशिश करें या स्टॉप करने की एक्टिविटी स्टॉप कर देंगे तो आपका जो इजेकुलेशन है वो रुक जाता है। ये जो टेक्निक है दोस्तों, इसको आप रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग बार बार भी दोहरा सकते हैं, जिससे आपके जो प्रीमेच्योर इजेकुलेशन से आसानी से निजात आप पा सकते हैं। सेकेंड टेक्निक होती है दोस्तों पोज स्क्वीज टेक्निक। पोज का मतलब होता है उस चीज़ को वहां रोक के, स्क्वीज का मतलब होता है उसको दबाते हैं। यानी दबाने का मतलब इन द सेंस रहता है कि जब आप सेक्सुअल कॉन्टेक्ट करते हैं तो जब आपका वीर्य स्खलित होने वाला होता है या सीमन का डिस्चार्ज होने वाला होता है, उससे कुछ सेकंड पहले आप अपने पार्टनर से आपका जो पेनिस होता है या लिंग होता है उसके आगे वाला जो हिस्सा होता है उसके पीछे की तरफ जिसको गर्दन नेक बोलते हैं या साफ्ट के साथ जो पार्ट जुड़ता है आगे वाले पोर्शन का, उसको हल्का सा दबा पार्टनर के द्वारा दबा सकते हैं और दो या तीन सेकंड के लिए उसको दबाएं, फिर रिलीज करें, फिर दो तीन सेकंड के लिए दबाएं। ऐसी जो टेक्निक्स होती हैं उसको आप बार बार दोहराएं और इस चीज़ को बार बार दोहराने से आपका प्रीमेच्योर इजेकुलेशन की जो समस्या आपको हो रही है उससे आप निजात पा सकते हैं। ये जो टेक्निक्स हैं दोस्तों अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आप इसको कर सकते हैं। थर्ड जो मेन टेक्निक है दोस्तों, इसको कीगल टेक्निक भी बोला जाता है या जिसको पेल्विक फ्लोर एक्सरसाइज भी बोला जाता है। तो दोस्तों पेल्विक फ्लोर एक्सरसाइज किस तरीके से करनी चाहिए मैं आपको बताने जा रहा हूँ। kegal excercise भी बोलते हैं। तो kegal excercise में क्या करते हैं कि जैसे ही आप यूरिन पास, सबसे बड़ी ध्यान देने वाली बात दोस्तों इसमें है कि इसके अंदर उस मांसपेशी को पहचाना जाता है जो आपके यूरिन को कंट्रोल करती है। यूरिन को कंट्रोल करना अगर आपको आ जाता है तो आसानी से आप सेक्सुअल कॉन्टेक्ट के दौरान भी आप सीमन इजेकुलेशन को भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो आप इसको कैसे पहचानेंगे, जैसे ही आप यूरिन करने जाते हैं, यूरिन का जैसे फ्लो स्टार्ट होता है उसके बीच में आप यूरिन को रोकने की कोशिश करें। रोकने के अंदर जो मांसपेशी काम आती है जिसके थ्रू आप संकुचित होकर उसको रोकते हैं उसको पहचानेंगे। अगर पहचान लेते हैं उस मांसपेशी को, आपको बार बार उसकी एक्सरसाइज करते हैं तो आपको पता चल जाता है इस मांसपेशी को संकुचित करने की वजह से ये यूरिन रुकता है। तो ये जो प्रोसीजर होता है दोस्तों, अगर आपको उस मांसपेशी का पता चल जाता है तो आप इसको लेट के भी एक्सरसाइज को बार बार दोहरा सकते हैं या आप चेयर के ऊपर बैठ के भी इस एक्सरसाइज को कर सकते हैं, जिससे धीरे धीरे आप बार बार करेंगे तो आपका कंट्रोल उस चीज़ पे होने लग जाता है, यानी कि आप यूरिन को रोक पाते हैं। उसी तरीके से सेक्सुअल कॉन्टेक्ट के दौरान आप उस चीज़ को रोक पाते हैं सीमेन इजेकुलेशन को। तो ये एक्सरसाइज बहुत ही ईजी एक्सरसाइज होती है दोस्तों, लेकिन आप इनको बार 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 इस तरीके से एक्सरसाइज में लाएंगे तो जाके ये प्रैक्टिस हो जाती है और आसानी से आप इस चीज़ को कर पाते हैं। तो दोस्तों ये तीन टेक्निक है, बहुत आसान टेक्निक है, किसी तरीके का बॉडी के ऊपर कोई साइड इफेक्ट इनका नहीं होता। आप आसानी से दोहरा के बहुत बड़ी कॉम्प्लिकेशन से बच सकते हैं। या इस तरीके की मानसिकता जो आपकी बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी होती है कि मैं नपुंसकता का शिकार हो गया हूँ, मेरे साथ में ऐसा क्या हो रहा है, मुझे ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा, ऐसा ऐसा, यानी कि जो संकोच होता है उसको आपको ज़्यादा दिमाग के अंदर पालने की आवश्यकता नहीं होती। आप आसानी से शीघ्र पतन की समस्या से निजात पा सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों बने रहिए हमारे साथ जियो जिंदगी के रंग होम्योपैथी के संग। धन्यवाद दोस्तों।